हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास एट्थ का चैप्टर bhagwankdaakiye। bhagwankdaakiye के question answer पढ़ने से पहले आज का सुविचार है, शिक्षा का मुख्य ध्येय चरित्र निर्माण है। चलिए स्टार्ट करते हैं question answer. अगर अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। हम शुरू करने जा रहे हैं question answer. तो पहला वेरी short question answer है, पक्षी और बादल के संदेश को पढ़ने में कौन सक्षम है? तो हमारा उत्तर है, पक्षी और बादल के संदेश को पढ़ने में पशु पक्षी, पेड़ पौधे, पहाड़, पानी आदि सक्षम है। दूसरा क्वेश्चन है, एक देश से दूसरे देश बिना भेदभाव किए कौन जाते हैं? उत्तर, एक देश से दूसरे देश बिना भेदभाव किए पक्षी और बादल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, पक्षियों के पंखों पर क्या दिखाई देता है? उत्तर है, पक्षियों के पंखों पर सुगंध सौरभ दिखाई देती है। क्वेश्चन नंबर चार है, एक देश की भाप दूसरे देश में क्या बनकर गिरती है? उत्तर है, एक देश की भाप दूसरे देश में वर्षा के पानी बनकर गिरती है, वर्षा का पानी बनकर गिरती है। अब लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर पढ़ेंगे। आकाश में पक्षी निरंतर क्या कार्य करते हैं? उत्तर, आकाश में पक्षी निरंतर संदेश पहुंचाने का कार्य करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, पक्षी और बादल के द्वारा लाई गई चिट्ठियों में कौन सा संदेश छुपा रहता है? उत्तर है, पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों में एकता, प्रेम, शांति का संदेश छुपा रहता है, जो सभी को एक साथ मिलजुल कर रहने का संदेश देता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, एक देश की धरती दूसरे देश की धरती को क्या आदान प्रदान करती है? या एक देश की धरती दूसरे देश को क्या, एक देश की धरती से दूसरे देश की धरती को क्या आदान प्रदान होता है? तो उत्तर है, एक देश की धरती दूसरे देश की धरती को सुगंध आदान प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, प्रकृति के संदेश के बारे में कवि का क्या मानना है? उत्तर है, प्रकृति के संदेश के बारे में कवि का यह मानना है कि बिना भेदभाव के अपना कार्य करती है प्रकृति और सबके साथ एक जैसा व्यवहार करने की हमें सीख भी देती है।
दीर्घ उत्तरी प्रश्न उत्तर है, प्रश्न नंबर वन है, कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के daakiye क्यों बताया है? ये Ncert का क्वेश्चन आंसर है। उत्तर है, कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के daakiye इसलिए बताया है क्योंकि ये मनुष्य की बनाई सीमाओं में बंधे नहीं रहते। अपनी चहचहाट और गड़गड़ाहट से daakiye के समान ईश्वर की एकता, सद्भावना और प्रेम शांति का संदेश लेकर आते हैं। ये किसी को अपना शत्रु ना मानकर सबको समान मानते हैं और हमें भी एक साथ मिलजुल कर रहकर अच्छा व्यवहार करने का संदेश देते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, पक्षी और बादलों द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन पढ़ पाते हैं? उत्तर है, पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को पशु पक्षी, पेड़ पौधे, नदियाँ, पहाड़ ही पढ़ सकते हैं। ये सभी देशों का संदेश लेकर आते हैं, लेकिन दुर्भाग्यवश मनुष्य उसे समझ नहीं पाता। अगला क्वेश्चन है, एक देश की धरती दूसरे देश की धरती को सुगंध भेजती है, इस कथन का भाव स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, प्रस्तुत पंक्तियों द्वारा कवि ये कहना चाहता है, दुनिया एक है परंतु देश की सीमाओं में बटी है। प्रकृति ईश्वर एक ही धरती ने बनाई है और मनुष्य जाति भी वसुधैव कुटुंबकम का सिद्धांत यही बताता है कि भगवान का संदेश केवल एक बीच एक जैसा हो सकता है पर वो रुक नहीं सकता। इसलिए पक्षी और बादल daakiye का रूप लेकर एक देश से दूसरे देश जाते हैं। कविता में सद्भावना की कहा गया है, सद्भावना का प्रचार एक देश से दूसरे देश रोका नहीं जा सकता।